इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रीमती सुगंधी बाई, श्री विजय कुमार जी, श्रीमती कमलेश, श्री संतोष कुमार, श्रीमती मीना जी, श्री प्रमोद कुमार जैन, श्रीमती श्वेता, श्री नवीन कुमार, श्रीमती कविता जी, शैलेश, सपन, अमन, हर्षित, कुहू, अंशिका, पीहू जैन, श्रीमती सुरेखा, श्री सुभाष कुमार जैन, अंशिका जैन एवं समस्त परिवार बहेरियावाला, निवासी सागर मध्य प्रदेश एवं नारायणपुर छत्तीसगढ़।
चौंतीस साल की उम्र हो गई, दुर्गुण कोई नहीं है महाराज, उम्र इतनी हो गई है कि अब लगता है कि कहीं भी ब्याह जाए बस इतना ही बहुत है, किसी भी कास्ट का कोई भी व्यक्ति मिल जाए, संबंध हो जाए। क्या दुर्गुण क्या था? उम्र बढ़ गई। वहां दुर्गुण क्या था? तू से चिढ़। यहां उम्र बढ़ गई तो आपके अंदर कैसा विकल्प होता है? जबकि माता पिता को छोटी उम्र में पढ़ाई होने के बाद पहले विवाह, विवाह के बाद दोनों जॉब। अच्छे माता पिता को अगर अपना जीवन अच्छे से बचाना है, 21 वर्ष की उम्र में बच्चे का विवाह कर दीजिए। बहुत छोटी उम्र होती है महाराज, बच्चे नहीं समझ पाते, बच्चे तो 12 साल की उम्र में सब समझने लगते हैं। 21 वर्ष की उम्र में आप अपनी बच्ची का विवाह कर दीजिए। महाराज इसकी एजुकेशन कंप्लीट नहीं हुई, हमारा लड़का पढ़ रहा है, अभी जॉब में सेटल नहीं हुआ है, हम आपको वही बात बताना चाह रहे हैं। सबसे पहले बच्चों का विवाह 21 वर्ष की उम्र में कर दीजिए, फिर 25 वर्ष तक अपने बच्चे और बच्ची, पुत्र वधू का और पुत्र का, दोनों का माता पिता बन के लालन पालन करिए। समझ रहे हैं हमारी बात आप? 21 वर्ष की उम्र में विवाह कर दिया, अभी दोनों पढ़ रहे हैं, अब दोनों को फिर पढ़ाओ, बेटा जाओ पढ़ाई करो। 4 वर्ष तक उनको खर्चा, भोजन पान, लालन पालन सब करिए। 25 वर्ष की उम्र तक दोनों बच्चे ग्रेजुएशन कंप्लीट करके बाहर आ जाएंगे। उनको बोलो तुम्हारे संबंध हो गए हैं, अपना अपना जॉब ढूंढ लो। बड़ी बड़ी कंपनियां हस्बैंड एंड वाइफ को एक कंपनी में बहुत जल्दी जॉब मिल जाता है, आराम से जॉब करो। दोनों का जीवन भी संतुलित है, व्यवसाय भी संतुलित है और सामाजिकता का व्यवहार भी संतुलित है। लेकिन संतुलन ऐसा बिगाड़ दिया, 28 के बाद ही शादी करेंगे चाहे कुछ हो जाए। इससे समाज का बहुत बड़ा वर्ग विचलित होकर के कैसे कैसी गतिविधियों में संलिप्त होने लगा है, आपको सुनाऊंगा तो आश्चर्य लगेगा बंधु। आज भी इस बात की जागृति की बहुत जरूरत है। 21 वर्ष में विवाह, 25 वर्ष तक फिर उनका लालन पालन 4 साल तक, 25 साल के बाद अपने आप उनको जॉब मिल जाएगा। हस्बैंड वाइफ दोनों मिलकर के बच्चे अपना जॉब करेंगे और खुश रहेंगे। आपको भी संतुष्टि रहेगी, आपके उन बच्चों को भी संतुष्टि रहेगी, और पता नहीं कितने सारे पापों से इस 4 साल में बच्चे बच भी जाएंगे। ये भी एक कौशल है, आप चाहें तो कर सकते हैं, आपको करना चाहिए। भद्रा कहती मेरा उससे विवाह हो गया, उस धूत प्रेमी को मैंने अपने प्रेम में ऐसा रंगा कि उसने सारे व्यसन छोड़ दिए।
पूरा का पूरा सुधार दिया और मैं उसके साथ निराकुलता पूर्वक रह रही थी। एक दिन किसी कारणवश हमारे श्रीमान जी को बाहर जाना पड़ा, रात में चले गए और वो चले गए, पानी बरस रहा था। मुझे बहुत याद आ रही थी अपने पति की। मैं सोच रही थी कि 10 बजे तक आ जाएंगे, 11 तक आ जाएंगे, लेकिन जब वो नहीं आए और मेरी विरह वेदना बढ़ गई तो मुझे गुस्सा आ गई। गुस्सा आई तो मैंने दरवाजा बंद किया और सो गई। रात को ये करीब 1 बजे के आसपास घर के अंदर प्रवेश करते हैं, दरवाजा खटखटा रहे थे। मैं आधी नींद लगी थी, आधी नहीं लगी थी। मैंने देख तो लिया, कान से सुन भी लिया कि ये घर में आकर के दरवाजा खटखटा रहे हैं, लेकिन क्रोध ऐसा आसमान में था कि लगता था जैसे मैं 3 घंटे से तुम्हारे लिए तड़प रही थी, अब तुम 3 घंटे कमरे के अंदर आने के लिए तड़पो, अब हम नहीं खोल रहे चाहे कुछ हो जाए। हट का क्या कहना भैया, आ गई तो आ गई। जब वो पारा उतरता है तब समझ में आता है कितना नुकसान होता है। तो बार बार वो सोम शर्मा चिल्लाता रहा, मेरी प्रिय, मेरी मनोरमा, मेरी बेबी खोल, हम आ गए, हम आ गए, हम आ गए। वो सुनने तैयार नहीं। जब बिल्कुल पति का भी उग्र हो गया स्वभाव, नहीं रहा गया, तब धीरे से बोलता, अरे चुड़ैल खोलेगी कि नहीं खोलेगी? कुछ नहीं कहा, भद्रा शांत बैठी रही। तू मर गई है कि जिंदा है, कुछ तो आवाज कर। जैसे ही तू शब्द पति के मुख से सुना, वैसे ही उसका क्रोध भड़क गया। दरवाजा खोलती है और पति को घूर के देखती है, पति को धक्का मारती है, पति एक तरफ गिरता है वो सोम शर्मा। ये बिना कुछ सोचे बरसती बारिश में अपने घर को छोड़कर के बाहर निकल जाती है रात को 1 बजे। कभी आपने देखा कि आपकी बच्ची रात को 1 बजे कभी बाहर निकल गई हो? देखा? कभी कभार होता है ऐसा, जब बहुत तेज क्रोध आ जाता है ना, तो घर की शादीशुदा महिलाएं भी चुपचाप दरवाजा खोल के भाग जाती हैं, पता नहीं चलता। फिर क्या, फिर रात में जब पति देखता बगल में नहीं है, थोड़ी देर नहीं है, तब ढूंढो तो पता चलता है कोई स्टेशन में मिल रहा है, कोई बस स्टैंड में मिल रहा है। 2 घंटे बाद आत्मग्लानि होने लगती है कि हमने गलत काम कर दिया, लेकिन उस समय तो गलत काम हो ही जाता है। भद्रा ने दरवाजा खोला और बाहर निकल गई। भद्रा बोलती है, वो मेरे जीवन का सबसे बड़ा अपराध था जब मैं अपने पति के ऊपर गुस्सा करके बरसती बारिश में वहां से बाहर निकल गई। जिनदत्त सेठ शांत होकर के भद्रा का ये स्वभाव और उसकी कहा कथानक सुन रहे थे कि तुम्हारी समता इस तरीके से आई, तुम जो इतना समता भावी दिख रही हो वो ऐसा। बोले हाँ सेठ जी, रात को निकली, बिना कुछ देखे सुने चुपचाप चलती गई, चलती गई, चलती गई। जंगल में पहुंची तो डाकुओं ने मुझे घेर लिया। डाकुओं ने घेरा, फिर सारे के सारे डाकू मिल करके मुझे अपने सरदार के पास ले गए। अंधेरी रात हो, पानी बरस रहा हो, वहां पर गिरगिट और सियार की आवाजें, मेढक के डर डर की आवाजें आ रही हो, कोई अकेली महिला जा रही हो, कौन ऐसे कौन सी आपत्ति है जो उसके ऊपर नहीं आती? सारी आपत्तियां एक साथ आने को आतुर रहती हैं। मैंने कभी नहीं सोचा कि मुझे अपने पति के अलावा कहीं और जाना है, कुछ और करना है। सिर्फ एक ही दुर्गुण था मेरे अंदर, क्रोध का। जैसे ही डाकू के सरदार के पास पहुंचा, सरदार क्या था, वो भील था, बहुत बड़ी काया और पूरा शरीर काला और थुलथुल और मोटा। वो मुझको देख करके, मेरे रूप को देख करके अंधेरे में कहता है कि तू मुझे अपना पति मान ले, तू जो चाहेगी सब मिलेगा, मेरे साथ भोग कर ले। अब भद्रा सोचती है, इस क्रोध के चक्कर में आज मेरे सील के ऊपर आंच आ गई। कसाई के चक्कर में सील बर्बाद होने को आया, ना मेरे पति है, ना परिवार है, ना पिता है, ना कोई भी व्यक्ति है, अब मेरा निर्वाह कैसे हो। भद्रा सोचती है, अंदर ही अंदर महामंत्र नमोकार का जाप कर रही है और पक्का ठान के बैठी है, मर जाऊं लेकिन इसके हाथ में शरीर को आने नहीं दूंगी। अगर स्त्री चाह ले बंधुओं, जीवन का ऐसा सत्य है जो कुछ लोग ही जानते होंगे, कुछ सुनी बातें होती हैं, कुछ अनुभव की होती हैं। अगर स्त्री चाह ले तो पुरुष उसके साथ कुछ भी नहीं कर सकता। जब स्त्री खुद सहयोग करती है तभी उसके ऊपर विपत्ति आती है। भद्रा को यह बात कान में बहुत अच्छे से समझ में आ रही थी गुरुओं की देशना में। उसने पद्मासन लगा करके ऐसा बैठी कि वो इतना बड़ा सरदार होने के बाद भी भद्रा को अपने आसन से हिला नहीं पाया। सोचता रहा कि इसकी अस्मिता के साथ खेल कर लूं, इसको दूषित कर दूं, इसका सील भंग कर दूं, लेकिन एक बार स्त्री ने सोच लिया कि मुझे अपना शरीर नहीं देना है, मजाल है कि कोई पुरुष उसके शरीर पर हाथ रख दे। जब स्त्रियां खुद उतारू होती हैं तब जाकर के बड़ी बड़ी घटनाएं घटती हैं। ऐसा शरीर को कस के बैठी कि उस सरदार को थोड़ी देर में ही समझ में आ गया, मैं इसको भोग नहीं पाऊंगा। मारे गुस्सा के उसने भद्रा को धक्का दिया तो भद्रा आसन सहित, जैसे कोई प्रतिमा को धक्का दो तो प्रतिमा गिर जाती है, ऐसी भद्रा गिर गई। और सरदार अपने नीचे रहने वाले लोगों से रहता है, ले जाओ इसको यहां से, जो करना है तुम लोग कर लो। भद्रा कहती है जिंदा सेठ से, सरदार के हाथ से छूटी तो सौभाग्य माना, लेकिन सरदार के हाथ में रहने वाले जितने भी और भी कर्मचारी और लोग थे, दूसरे डाकू थे, वो तो सील हरण करने में डाकुओं के भी बाप निकले।
जब देखा उनके साथ में रहने वाले और चोरों ने कि सरदार ने इसको हम लोग के लिए छोड़ दिया है, एक साथ सबने मेरे ऊपर झपट्टा मारा, एक साथ, जैसे आजकल गैंग रेप होते हैं ठीक वैसे ही उस तरीके के बलात्कार करने की कोशिश करी। उस समय भी भद्रा अपने आप में अड़ी रही और उसके उस शील का महत्व ऐसा प्रकट हुआ कि उसके शरीर के कपड़े तो फटने गए, फटते चले गए, लेकिन उसके अड़ग विश्वास के कारण वहां पर एक देवी प्रकट हो गई। धर्मो रक्षति रक्षिता, तुम धर्म की रक्षा करो, धर्म तुम्हारी रक्षा करेगा। भद्रा कहती है वन देवी प्रकट हुई। वन देवी ने प्रकट होकर के जितने भी डाकू थे सबको दंडनी दंड दे करके, डंडे से मार करके भगा दिया। और मेरा शरीर प्रायः करके उस अंधेरी रात में पूरा निर्वस्त्र हो गया था, कुछ एक टुकड़े बस मेरे शरीर पे बचे थे। उस देवी ने कृपा करके मुझे एक कंबल उड़ा दिया, मोटा कंबल उड़ा दिया। आपको अच्छा लग रहा है ना सुन करके कि एक स्त्री के शरीर पर वस्त्र ना हो तो उसको एक कंबल उड़ा दिया किसी ने, अच्छा लग रहा है। भद्रा कहती है मेरे दुख खत्म नहीं हुए। क्या दुख खत्म नहीं हुए? जिनदत्त सेठ सुन रहा है। दुख क्या खत्म नहीं हुए कि उस कंबल में इतने सारे जुए थे कि जुओं ने मेरे शरीर के अंदर छेद करना शुरू कर दिया। वस्त्र नहीं है, एक कंबल है, कंबल में मोटे मोटे जुए पड़े हैं। और इतना ही नहीं, उस कंबल के ऊपर रक्त लगा था, रक्त के कारण उसमें से रक्त की गंध से कीड़ों का आकर्षण बढ़ रहा था। हर देवी जो दुनिया के मुकाम पे तुमको मिलती है वो तुम्हारे साथ अच्छा ही करेगी, ये जरूरी नहीं है। जैन दर्शन में और अन्य दर्शनों में जिनेंद्र देव के अलावा कई देवी देवताओं की मान्यता है। कई देवी देवताएं देव के अलावा होते हैं। उन देवों में सारे के सारे सम्यक दृष्टि हों, सारे के सारे आपके ऊपर अनुग्रह करने वाले ही हों, ये कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि देवों के अंदर शापानुग्रह शक्ति होती है। वो आपको श्राप भी दे सकते हैं और अनुग्रह भी कर सकते हैं। और अगर मिथ्या दृष्टि कोई देव देवी हुआ तो वो आपके साथ अपराध भी कर सकते हैं, आपके शरीर के साथ खिलवाड़ भी कर सकते हैं, भोग इत्यादि की क्रियाएं भी देव कर सकते हैं। बंधुओं, होता है। इस चीजों को आप ऐसा नहीं मानना कि पंचम काल में अभी ऐसा कुछ नहीं होता है, भूत ऐसे नहीं होते, सब होते हैं। हमने खुद इसको साक्षात अपनी आंख से देखा है कई बार।
पिछले 18-20 सालों में इस प्रकार के कई विकल्पों से हमारा भी पाला पड़ गया। हमने कई लोगों को भी देख लिया और रात में ऐसी ऐसी घटनाएं भी देख ली कि जिनसे विश्वास हो गया कि भवनत्रिक के जो देव होते हैं वो किस किस तरीके का उद्यम मचा सकते हैं। खुद मैं प्रत्यक्षदर्शी रहा हूं। हमारे साथ मुनि श्री प्रसाद सागर जी महाराज, कुंतु सागर जी महाराज, समाधि सुमति सागर जी महाराज और पूज्य सागर जी महाराज भी उस घटना के प्रत्यक्षदर्शी हैं। हम लोग बिहार कर रहे थे, हम लोगों के साथ जब दैवी अपराध हुआ था, लोगों देवों ने परेशान करने की कोशिश की थी, हम सबने उस घटना को अच्छे से जिया है। जब हम बिलासपुर से रामटेक जा रहे थे, रास्ते का संवाद है, हो सकता है मैं ना बताऊं तो कोई दूसरे मुनि महाराज बता दें, इसलिए मैंने इनके नाम बता दिए कि आप जाके पूछ लीजिएगा। सामूहिक रूप से रहता है ना तो बात की प्रामाणिकता सिद्ध हो जाती है। वो भद्रा कहती है मेरी उस दुख का अंत नहीं हुआ, उस देवी ने डाकुओं से तो मुझे बचा लिया, सिर की रक्षा तो कर ली, लेकिन जिस कंबल को उड़ाया उस कंबल में बहुत सारे जुए थे। वो देवी मुझे बहका करके अपने स्थान पर ले गई। उस स्थान पर जहां पर मैं पहुंची तो देवी ने मुझे हाथ पैर से बांध दिया और बांधने के बाद वो देवी मेरे शरीर के बाल को खींच करके निकालती थी। फिर जिनदत्त सेठ सुनते रहे, बाल खींच के निकालती और खींच करके इस तरीके से बाल उखाड़ती कि अंदर से रक्त का प्रवाह निकल आता। उस रक्त के प्रवाह से वो देवी अपना वस्त्र रंगती थी, लाल कलर में लाती थी उस चोले को, लाल, बिल्कुल लाल। अब उस रक्त से अपने वस्त्र को रंगती थी और रंगने के बाद मेरे इस प्रवाह से जो मुझे वेदना होती थी, उस वेदना को शांत करने के लिए वो लाक्षा मूल का तेल वहां पर मुझे लगा देती थी। तो फिर जिनदत्त अब आश्चर्य का ठिकाना नहीं। भद्रा कहती है मैं तो वहां बंधी रहती थी, ये वस्त्र भी रंगती थी और पाक में मतलब चूल्हे के ऊपर रख करके जड़ी बूटियों के माध्यम से वो जब लाक्षा मूल का तेल बनाती थी तो उसके बनाने की पूरी प्रक्रिया और औषधि विज्ञान को मैंने वहां पे इन विपरीत परिस्थितियों में खड़े होकर के सीखा, कैसे बनाती है, क्या करती है। और वहां पर उस वेदना को सहते सहते मुझे लाक्षा मूल के तेल निकालने की पूरी विधि का ज्ञान हो गया। इतना दर्द होता था बाल खींचने पर, खून के फुव्वारे छूटते, लेकिन मैं देखती कि फुव्वारे से पूरा रक्त निकालती, रंगती और रंगने के बाद लाक्षा मूल की तेल का जैसे ही स्पर्श कराती मेरे रक्त का प्रवाह बंद हो जाता।
कई दिनों तक उसने मेरे साथ इस तरीके की अमानवीय प्रक्रियाओं को से मैं गुजरी। अभी भी आप कभी देखिएगा, जो आप जूता पॉलिश करने का जो ब्रश यूज करते हैं ना, करते होंगे ना जूता पॉलिश के लिए ब्रश, तो जो बाल का बना होता है बंधुओं, वो सुअर के बाल का बनता है ब्रश। सुअर के बाल को सुअर पालने वाले लोग जो होते हैं, मुनि महाराज के केशलोंच करने में और सुअर के बाल खींचने में बहुत अंतर होता है। मुनि महाराज बिल्कुल विधि पूर्वक थोड़े थोड़े उसको लेकर के अपने शौर्य का परिचय देते हुए अपने केशलोंच को करते हैं। लेकिन सुअर के बाल के साथ ऐसा, कभी आप सुअर देखना आज आपको दिखेगा, सुअर का बाल उसके गले के ऊपर इतना बड़ा खड़ा रहता है, जितना खड़ा रहता है उतना ही अंदर, उतना वो बाल अंदर गड़ा रहता है। तो जब आप जिस ब्रश से पॉलिश करते हैं, शूज पॉलिश करते हैं, या फिर अपना कोट साफ करने के लिए जो ब्रश खरीदते हैं, जब उस ब्रश को बनाया जाता है तो सुअर के, सुअर को सीधा खींचा जाता है, ऐसा खड़ा खड़ा। तो जितनी बार सुअर के बाल उन लोग खींचते हैं, उसके हाथ से ची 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 की आवाज आती है। वो भी जीव है बंधुओं, लेकिन आपके उस शूज पॉलिश के लिए, आपके उस कोट को साफ करने के लिए और भी कई उपक्रमों में, में उस बाल का जो प्रयोग होता है, उसमें वो कैसी अमानवीय वेदना सहता है। और सबसे बड़ी बात तो उसके साथ ऐसी विचित्र है कि भद्रा के सिर में तो लाक्षा मूल का तेल लगा दिया जाता था, सुअर के सिर्फ बाल खींचे जाते हैं, उसको लगाया कुछ नहीं जाता। अगर आप अहिंसक समाज के हैं तो कृपया करके अपनी जीवन शैली में इस तरीके के बदलाव को लाने की कोशिश करें कि आप किसी सुअर के बाल से बने ब्रश का प्रयोग नहीं करेंगे। आप कोट साफ करने के लिए नायलॉन के ब्रश भी आते हैं ना, आप देख लीजिए भैया ये नायलॉन का है, ये बाल का नहीं, बहुत फ्रेश है, फ्रेश है, सॉफ्ट है, इसलिए नहीं। जब कोई गाय मारी जाती है और उस गाय के चमड़े से जब आपकी घड़ी का पट्टा बनता है, तब आप ये तो कह देते हैं महाराज जी अगली बार नहीं खरीदेंगे, लेकिन आप ध्यान रखिएगा, अगर आपकी घड़ी में जो पट्टा बंधा है भले इतना सा है, लेकिन उस पट्टे के उस चमड़े को निकालने के लिए भी पूरी एक गाय मारी गई है। जब आप बड़ी-बड़ी कंपनियों की गाड़ियां खरीदते हैं, आठ गाय मारी जाती हैं बंधु। एक बड़ी बेहतरीन गाड़ी मर्सिडीज या कोई भी बीस पच्चीस लाख की जब आप गाड़ी खरीदते हैं, लेदर की जो सीट होती है आगे की और पीछे की, उसको पूरा मेंटेन करने के लिए कम से कम एक कार बनाने में आठ गाय मारी जाती हैं। व्यवस्थित रूप से बड़ी साफ सुथरी गाय को मारते हैं, पूरा चमड़ा एक सा उघाड़ते हैं, तब जाकर के आपके सुख सुविधाओं की ये चीजें मिलती हैं।
अब इस तरीके के उपदेश नहीं होते, पहले होते थे। काय के? रात्रि भोजन के त्याग के, चमड़े की वस्तु के त्याग के, रात्रि भोजन करने के त्याग के, रात्रि में विवाह नहीं करेंगे, इस प्रकार के संकल्प के पहले बहुत सारे संदेश दिगंबर मुनि महाराजों के माध्यम से दुनिया भर में प्रचारित किए जाते थे। कई बार आपने सुना, मुनिश्री प्रमाण सागर जी महाराज रात्रि में शादी बंद कराने के सबसे बड़े पुरोधा थे और जबलपुर में सबसे बड़ा मुहिम प्रमाण सागर जी महाराज ने चलाई थी कि रात में विवाह बंद करने के लिए। उनसे प्रभावित होकर के पूरे देश में सब लोगों ने आजीवन इस बात का संकल्प किया था। पता नहीं लोगों का संकल्प कहां चला गया। इन्हीं भावनाओं के साथ अहिंसा परमो धर्म की जय। भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्रीमती सुगंधी बाई, श्री विजय कुमार जी, श्रीमती कमलेश, श्री संतोष कुमार, श्रीमती मीना जी, श्री प्रमोद कुमार जैन, श्रीमती श्वेता, श्री नवीन कुमार, श्रीमती कविता जी, शैलेश, सपन, अमन, हर्षित, कुहू, अंशिका, पीहू जैन, श्रीमती सुरेखा, श्री सुभाष कुमार जैन, अंशिका जैन एवं समस्त परिवार बहेरिया वाला, निवासी सागर मध्य प्रदेश एवं नारायणपुर छत्तीसगढ़।